दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। एक और एम्स के द्वारा नई भर्ती का विज्ञापन प्रकाशित कर दिया गया है। जी हाँ, वह यह एम्स का नाम है AIIMS Rajkot. जी हाँ, आप जानते ही होंगे कि एम्स द्वारा अभी कई प्रकार की विभिन्न भर्तियाँ निकाली जा रही है, जिसमें कि टेक्निकल के साथ साथ नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए भी एडवर्टाइजमेंट निकाला जा रहा है। और यदि आप एम्स में जॉब पाने के इच्छुक हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए आप पूरा देखें, इससे आपको AIIMS Rajkot जो कि गुजरात में स्थित है द्वारा निकाली गई विज्ञापन, उसके लिए क्या भी क्या शर्त हैं, एज क्राइटेरिया और कौन-कौन से पोस्ट जो हैं इस AIIMS Rajkot द्वारा निकाले गए हैं, सारी जानकारी प्राप्त होगी। तो चलिए आइए स्क्रीन पर देखिए। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि AIIMS Rajkot a central autonomous body under P M S S Y M O H and F W, अर्थात यह प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अधीन एम्स जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें कि यदि आपकी नौकरी हो जाती है तो आप पूरी तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट की तरह ही वेतन एवं भत्ते पाएंगे। तो आपके लिए यह एक बहुत ही बड़ा मौका है और बहुत ही मस्त जॉब की वैकेंसी निकल गई है। और यदि आप इसमें जॉब करने के इच्छुक हैं तो आप निश्चित रूप से इस फॉर्म को भरें। दोस्तों, इससे पहले भी इस बात का हम जिक्र कर चुके थे कि आपको एम्स का फॉर्म भरना चाहिए, क्योंकि एम्स का फॉर्म जो है बहुत ही कम लोगों को पता चलता है कि एम्स में भी कोई वैकेंसी आती है और एम्स में भी जो है सरकारी नौकरी मिलती है। तो जानकारी के अभाव में बहुत सारे लोग जो हैं इस फॉर्म को नहीं भर पाते हैं। लेकिन यदि आप इस चैनल से जुड़े हैं और अन्य माध्यम से भी आपको या फिर रोजगार समाचार के माध्यम से भी आपको एम्स के विज्ञापन की जानकारी मिलती है तो आप ना चूकें। भले ही एम्स के विज्ञापन में फी अत्यधिक रहता है, लेकिन आपके लिए एक गोल्डन चांस आकर के रहता है, क्योंकि एम्स का विज्ञापन में फ़ी अधिक होने के कारण बहुत सारे कैंडिडेट जो कि पढ़ने में काफ़ी तेज़ हैं वो नहीं भरते हैं और लोग जो है उतना ध्यान भी नहीं दे पाते कि अरे एम्स क्या है, प्राइवेट है कि सेमी गवर्नमेंट है, लोगों को पता ही नहीं चल पाता है और स्टूडेंट जो है उसमें इंटरेस्ट नहीं ले पाते हैं। लेकिन आप ऐसी भूल ना करें, आप एम्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर लें। जो एम्स जो है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अधीन एक स्वास्थ्य ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें कि यदि आपकी नौकरी हो जाती है तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट अर्थात जिस प्रकार रेलवे एसएससी के लड़कों को जो भी वेतन एवं भत्ते मिलते हैं ग्रेड पे के अनुसार, उसी ग्रेड पे के अनुसार आपको एम्स में भी जॉब मिलने के बाद उसी तरह का सभी जो है आपको फैसिलिटी मिलेंगी। तो चलिए आइए देखते हैं कि एम्स द्वारा जो यह विज्ञापन निकाला गया है उसमें कौन-कौन से पद हैं। तो देखिए आपके स्क्रीन पर स्पष्ट रूप से दिख रहा होगा, इसमें पद जो है assistant laundry supervisor, assistant nursing superintendent, assistant store officer, blood transfusion officer, clinical psychologist, dietitian, junior account officer, junior warden, librarian grade third, lower divisional clerk, medical officer AYUSH, medical psychiatrist, इसके बाद मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन जिसे कि एमआरटी भी शॉर्टकट में लोग कहते हैं, medico social service officer, office assistant, provisional assistant, physiotherapist, private secretary, junior engineer के बाद आपको बाईसवां नंबर क्रम में देखिए junior Hindi translator, junior medical record officer, इसके बाद speech therapist, assistant administrative officer जिसे कि डबल ए ओ भी कहा जाता है, टेक्नीशियन, सिक्योरिटी कम फायर जमादार, Stenographer, store keeper, technical officer, dental या फिर dental technician, technician officer, technical officer, इसके बाद टेक्नीशियन के साथ upper divisional clerk, warden, yoga instructor और स्टाफ नर्स ग्रेड वन अर्थात नर्सिंग सिस्टर के विज्ञापन निकाले गए हैं। तो आप जो है विस्तृत रूप से एम्स के वेबसाइट पर जा कर के भी इस विज्ञापन को देख सकते हैं। लेकिन यदि आप शॉर्टकट में जल्द इस विज्ञापन को समझना चाहते हैं और ख़ास करके नॉन टेक्निकल फील्ड से हैं तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि यदि आप नॉन टेक्निकल फील्ड से हैं अर्थात यदि सिर्फ आप इंटरमीडिएट पास हैं तो इसमें लिए इस विज्ञापन में आप जो एक पद है लोअर डिविजनल क्लर्क का, आपके स्क्रीन पर मैं दिखा रहा हूं कि लोअर डिविजनल क्लर्क जो है उसके लिए यहाँ पे देखिए ये सीरियल नंबर दसवां जो है लोअर डिविजनल क्लर्क, ये ग्रुप सी का जॉब है, लेवल टू जो है इसका पे बैंड है और इसमें जो है कुल सीटों की संख्या दोस्तों नौ है, सिर्फ नाइन है। तो ये आप सीट की संख्या को मत देखिए कि सिर्फ नौ ही है तो इसमें क्या भरेंगे, नौ ही सीट है। एम्स का जहाँ भी वैकेंसी आती है तो उसमें जो है बहुत ही कम सीटों की संख्या होती है। यही कारण है कि बहुत सारे बच्चे इग्नोर कर देते हैं और वे फॉर्म भर ही नहीं पाते हैं, जिसके कारण से कंपटीशन काफ़ी कम रहता है। और जो भी बच्चे भरते हैं उसके बीच जो है यदि आप अच्छे से अपनी तैयारी किए हुए हैं तो आप उसमें सफलता पा सकते हैं। इसके बाद यदि आप इसमें ग्रेजुएट हैं अर्थात आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं और सिर्फ आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो फिर आप जो है इसमें एक पद जो है ग्रेजुएशन स्तर पर, जिसका कि आपको नाम अपर डिविजनल क्लर्क है। सीरियल में आप देखिए चौंतीसवां नंबर सीरियल में यूडीसी, जिसे अपर डिविजनल क्लर्क कहा जाता है, लेवल फोर का पोस्ट है और बहुत ही मस्त सैलरी आपको मिलेगी। इसमें कुल सीटों की संख्या हालांकि तीन ही है जो कि जनरल कैटेगरी की हैं, लेकिन आप जो है इसको भर सकते हैं। अपर डिविजनल क्लर्क के साथ नॉन टेक्निकल डिग्री वाले अर्थात सामान्य रूप से जो ग्रेजुएट डिग्रीधारी हैं उसके लिए एक और पद है जो कि आपका सीरियल नंबर पंद्रह में है, जिसका कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा ऑफिस असिस्टेंट एनएस लगा हुआ है। तो एनएस का अर्थ यहाँ नॉन सेक्रेटेरिएट से है। जी हाँ, एनएस का अर्थ समझिए नॉन सेक्रेटेरिएट। तो पंद्रहवां नंबर क्रम का जो एडवर्टाइजमेंट का पोस्ट है ऑफिस असिस्टेंट, ये ग्रुप बी का पोस्ट है, लेवल सिक्स है। ये पोस्ट जो है आप सामान्य ग्रेजुएट हैं तो आप भर सकते हैं और इसमें पदों की कुल संख्या जो है वो पाँच है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। चलिए हम सुविधा के लिए जूम कर देते हैं। पाँच सीटें हैं और जिसमें जनरल की सीटें चार हैं और जनरल के बाद ओबीसी की सीट जो है वो एक है। तो सामान्य यदि आप सिर्फ ग्रेजुएट हैं तो आप ये दो पद जो है अपर डिविजनल क्लर्क का और ऑफिस असिस्टेंट का भर सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि आपके पास टेक्निकल डिग्री है तो टेक्निकल डिग्री के लिए ही एम्स बना है। जैसा कि आप जानते हैं कि यदि आपके पास कोई टेक्निकल डिग्री है, चाहे वो टेक्नीशियन के रूप में हो या फिर नर्सिंग कैडर के रूप में हो, तो आपके लिए तो एम्स में जो है वैकेंसियों की बाहर निकलती ही रहती है, आप जो है उसको भर सकते हैं। और अनटेक्निकल पद के लिए क्या योग्यता है और उसमें क्या मांगा जा रहा है वो आप AIIMS rajkot के वेबसाइट पे जाइए, गूगल में सर्च कीजिए AIIMS rajkot और उसमें जा कर के जो है रिक्रूटमेंट न्यू का एक सेक्शन आएगा, उस सेक्शन को खोल के देखिए, आपको विस्तृत विज्ञापन नज़र आ जाएगा। इस वीडियो में हम सारी बातों का चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो जो है बहुत ही लंबा हो जाएगा। एप्लीकेशन डेट की बात करें तो एप्लीकेशन डेट जो है अभी फॉर्म भरने का स्टार्ट नहीं हुआ है, अर्थात अभी अप्लाई करने का शुरुआत नहीं हुआ है। जैसे ही अप्लाई करने की शुरुआत होगा, एप्लीकेशन अप्लाई का लिंक खुलेगा तो मैं आपको जो है वीडियो के माध्यम से ज़रूर सूचना दे दूंगा कि अब जो है एप्लीकेशन आप फिल कर सकते हैं। फ़ी की अगर बात करें तो फ़ी जो है इसमें आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं रखा गया है, लेकिन जैसा कि एम्स का रूल रेगुलेशन है उतना तो इसने भी रखा है। तीन हज़ार का फीस जो है जनरल ओबीसी कैंडिडेट को जो है रखा गया है। हम लोग इस विज्ञापन में आपको दिखाते हैं तीन हज़ार का फीस जो है रखा गया है। यहाँ देखिए फ़ी वाले क्राइटेरिया में आकर के ये आपका पहला नंबर कॉलम जो है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन हज़ार का फीस है और एसटी एससी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जो है पंद्रह सौ रुपया का जो है फ़ी रखा गया है। और यदि आप जो है पर्सन विथ डिसेबिलिटी हैं, अर्थात आप विकलांग अभ्यर्थी हैं तो आपको जो है फ़ी से मुक्त रखा गया है, अर्थात आपको जो है फॉर्म फ़ी कुछ भी नहीं लगेगा। तो फ़ी को देख करके आप मत डरिए, क्योंकि एम्स का विज्ञापन जहाँ भी आता है तो उसमें अत्यधिक फ़ी रहता है। कहीं कहीं पे जो है चार हज़ार भी फीस वसूल किया गया है, लेकिन जनरली तीन हज़ार पंद्रह सौ फ़ी रहता है। लेकिन AIIMS Rajkot में जो है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन हज़ार का फीस लगेगा और कुछ बैंक ट्रांजैक्शन आपको लगेंगे, अर्थात कुल जो है आप मान के चलिए इकतीस सौ रुपया के आसपास आपको खर्च होगा। परीक्षा कहाँ होंगे इस बात को देखिए तो परीक्षा जो है आपको राजकोट में होगा, अहमदाबाद में होगा, इसके बाद नोएडा एवं दिल्ली में होगा और मुंबई में होगा। इधर उत्तर उत्तर भारत के जो भी कैंडिडेट हैं, कह सकते हैं कि यदि आप बिहार, झारखंड या फिर यूपी, एमपी से हैं तो आप जो है नोएडा अर्थात दिल्ली को जो है टेस्ट सेंटर के रूप में सेलेक्ट कीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि यह गुजरात एम्स अर्थात गुजरात में स्थित एम्स जो है राजकोट है, तो वहाँ का विज्ञापन है, तो इसीलिए राजकोट और अहमदाबाद दो टेस्ट सेंटर इसने बनाए हैं और एक मुंबई में भी टेस्ट सेंटर को बनाया गया है। एग्जामिनेशन डेट के बारे में कुछ अभी डिक्लेरेशन नहीं है, वो जैसे ही आएगा वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को ज़रूर सूचना देंगे। चलिए, तो आपको एम्स के विज्ञापन के बारे में जानकारी मिली। एज क्राइटेरिया की बात करें तो एज क्राइटेरिया जो है वो 30 वर्ष तक के कैंडिडेट, 21 से लेकर के 30 वर्ष, सॉरी 18 से लेकर के 30 वर्ष तक, यदि आप 18 से लेकर के 30 वर्ष तक के कैंडिडेट हैं तो आप जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। एस सी एस टी की कैटेगरी में है तो जिस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट में जो एज रिलैक्सेशन मिलता है, एस सी एस टी का कैंडिडेट को 5 वर्ष का छूट मिलता है और ओ बी सी का 3 वर्ष है। अर्थात सीधी बातों में कहें तो यदि आप एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं तो 35 वर्ष तक आपका अगर एज है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यदि आप ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो 33 वर्ष तक एज है तो आप इसको फॉर्म भर सकते हैं। चलिए, वीडियो लंबा ना हो इसीलिए हम लोग वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर इसका क्राइटेरिया जो भी एप्लीकेशन का लिंक आएगा ऑनलाइन अप्लाई होने का, तो निश्चित रूप से मैं आप लोगों को सूचना दूंगा। चलिए मिलते हैं फिर वीडियो के नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए गुड बाय।